हाय नमस्ते फ्रेंड, मैं Mamta Mamta creation and vlogs में आपका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी या फिर बनाऊंगी सूजी का टेस्टी एंड हेल्दी नाश्ता। आप ये नाश्ता मेरा वीडियो देख के बनाएंगे तो आपको ये नाश्ता काफ़ी अच्छा लगेगा, स्वादिष्ट लगेगा और आपको मन करेगा बार बार बनाने का। तो चलिए देखते हैं ये नाश्ता किस तरह से बनता है। इससे पहले आपको मेरे किचन की तरफ जाना होगा। चलिए चलते हैं सूजी का टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनाने। चलिए
हम आज बनाने जा रहे हैं सूजी का हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। तो उसके लिए हम कुछ सामग्री लेंगे। सामग्री हमारा रहेगा शिमला मिर्च हमारा मीडियम साइज़ का है तो हम एक शिमला मिर्च लेंगे, उसको धो के अच्छे से महीन हमने काट लिया है। गाजर लेंगे, दो गाजर लेंगे मीडियम साइज़ का, उसको महीन धो के काट लिया है।
तीन
हरी मिर्ची लेंगे, उसको हमने महीन महीन काट लिया है, बारीक बारीक काट लिया है। फिर लहसुन अदरक का हम पेस्ट लेंगे। हम लहसुन का कली, तीन लहसुन की कली रहेगी और हाफ इंच अदरक है हमारा। धनिया पत्ता है, धनिया पत्ता हमने धो के अच्छे से बारीक काट लिया है। धनिया पत्ता आप अपने हिसाब से देख लीजिए आपको कितना लेना है। प्याज है, प्याज हमारा मीडियम साइज़ का डेढ़ प्याज है, इसको हमने महीन महीन काट लिया है। उसके बाद हमारा है बारीक वाली सूजी है, तो इसको हमने पीस लिया है।
सूजी है,
अगर आप ऐसे भी बनाना चाहें तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। जी हमारा एक कप है और दही हमारा हाफ कप है। तो आप तड़के के लिए देखते हैं। तड़के के लिए हम जीरा, राई और मेथी का दाना है, वन टीस्पून हम लेंगे तड़के में डालने के लिए, तोड़ के हम तड़के में डालेंगे। इसके बाद हमारा हींग है, हींग हमारा वन एक चुटकी हींग है। फिर उसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च है, वो हमारा टीस्पून है।
हमारा
उसके बाद हमारा सांभर मसाला है, सांभर मसाला हाफ टी स्पून है। खाने वाला सोडा है, इसको हम लास्ट में डालेंगे। इसके साथ हम हम लेंगे कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता अगर आपको अच्छा लगता है तो कड़ी पत्ता लीजिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। चलिए हम बनाते हैं नाश्ता। चलिए हम अब बैटर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सूजी लेंगे। ये हमारा सूजी है, इसको हम इस एक बॉल में डाल देते हैं। इसके बाद हम दही लेंगे, दही को हम एक बॉल में डाल देते हैं। इसके बाद हम हाफ कप पानी लेंगे। ये हमारा हाफ कप पानी है, इसको हम इसमें डाल देते हैं। इसको फिर इस तरह से हम चलाएंगे। ये देखिए हमारा सूजी, दही, पानी तीनों का तीनों हम लोग अच्छे से मिक्स कर चुके हैं। अब इसको हम ढक के आधा घंटे के लिए रख देंगे कि हम फर्मेंट होने के लिए इसको रख देते हैं आधे घंटे के लिए। चलिए हम इसके बाद हम मूंगफली का चटनी बनाते हैं इसके साथ खाने के लिए। चलिए हम मूंगफली का चटनी बनाने के लिए मूंगफली को इस तरह से हम रोस्ट करेंगे। मूंगफली की चटनी बनाने के लिए हम मूंगफली लेंगे। मूंगफली हमारा सौ ग्राम मूंगफली है। ये हम रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली रोस्ट करके इस, इसका छिलका निकाल के इस तरह से हमने रख दिया है। इसके बाद हम धनिया पत्ता लेंगे। धनिया पत्ता आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। मैंने धनिया पत्ता कुछ इस तरह से लिया है। इसको हमको पीसना है, इसीलिए हमने लंबा लंबा रखा हुआ है। इसके बाद हम मिर्ची लेंगे, अदरक लेंगे। मिर्ची हमारा छः से सात कली मिर्ची होगा। अदरक हमारा हाफ इंच अदरक होगा। फिर कड़ी पत्ता होगा, हमने कड़ी पत्ता को धो के इस तरह से रख लिया है। उसके बाद तड़के के लिए हमने मेथी, जीरा और राई को वन मिला के वन टीस्पून ले लिया है। उसके बाद हम तड़के के लिए लाल मिर्ची लेंगे, दो लाल मिर्ची लेंगे, हींग लेंगे, एक चुटकी हींग लेंगे, नमक स्वाद अनुसार लेंगे। उसके बाद हम दही लेंगे। दही हमारा हाफ कप दही है। तो हमारा चटनी बनाने के लिए चटनी बनाने के लिए इस इस सामग्री की जरूरत पड़ेगी। चलिए बनाते हैं मूंगफली की चटनी। ये देखिए, हम चटनी बनाने के लिए जिसमें हमने सूजी को पीसा था क्या है, हमने वही जार लिया है। चलिए देखते हैं मूंगफली की चटनी में क्या क्या पीसते हैं। सबसे पहले हम ये मूंगफली डालेंगे। इसके बाद हम थोड़ा कड़ी पत्ता डाल देंगे। फिर हमने जो मिर्ची लिया था, हमने तीन मिर्ची डाला है। फिर हमारा ये अदरक हो गया। फिर ये हमारा लहसुन हो गया, हमारा ये धनिया पत्ता हो गया, ये हमारा दही हो जाएगा। इसके बाद हम ये नमक डाल देंगे। अब इसको हम इसी तरह से पीस देंगे। चलिए हम पीसते हैं। ये देखिए हमारा ये चटनी हम लोगों ने पीस लिया ये चटनी को। अब हम इसमें तड़का लगाते हैं। चलिए देखते हैं हम किस तरह से तड़का लगता है। तड़का लगाने के लिए हमने पैन गरम कर दिया है। अब इसमें हम तेल डालेंगे। वन एंड हाफ टी स्पून हमने तेल डाला है। अब इसको हम थोड़ा गर्म होने देंगे तेल को। हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम हींग डालेंगे, जीरा, राई और मेथी दाना डालेंगे, ये मिर्ची डाल देंगे। ये देखिए हमने तड़का इसमें डाल दिया है। कितना सुंदर लग रहा है, कलर कितना अच्छा लग रहा है। अब इसको हम ढक के रख देंगे।
सूजी टेस्टी और हेल्दी नाश्ते के लिए तो चलते हैं, हम पहले तड़का लगाते हैं। ये हम थ्री टेबलस्पून हम ये तेल डालेंगे। हम तेल को गर्म होने देंगे। है हींग को हम इसमें डाल देंगे।
अब इसमें हम जीरा, राई और मेथी दाना है, इसको हम इसमें ऐसे करके डाल देंगे। करना बंद हो जाएगा। तब उसके बाद हम ये मिर्ची डालेंगे, लाल मिर्ची जो हमने एक लिया था। ये देखिए हमारा ये हो चुका है। हम गैस को कम कर देंगे। फिर हम ये मिर्ची डाल देंगे, हम ये लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। इसके बाद हम ये कड़ी पत्ता डाल देंगे।
इसके बाद हम ये मिर्ची डाल देंगे, ये मिर्ची हमने जो काटा था। फिर हम ये प्याज डाल देंगे। प्याज को हम दो मिनट के लिए ऐसे ही फ्राई करते रहेंगे। ये देखिए हमारा प्याज फ्राई हो चुका है। एक मिनट के लिए और चलाएंगे। ये देखिए अब हम गाजर डालेंगे, शिमला मिर्च डाल देंगे। इसको इस तरह चलाएंगे। दो मिनट के लिए हम इस तरह से फ्राई करेंगे। दो मिनट की इस तरह से हम फ्राई करते रहेंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे। इसको इस तरह से हम फ्राई करेंगे। अब हम इसको ढक के रख देंगे एक मिनट के लिए, कम फ्लेम करके। ये देखिए हमारा ये सब्जी भी फ्राई हो चुका है। अब इसको इस तरह से हम चलाएंगे। हमारा सब्जी फ्राई हो चुका है। हम इस तरह से सब्जी को फ्राई करेंगे, पूरा पकने नहीं देंगे। उसके बाद हमारा ये जो हमने नमक, मिर्ची और सांभर मसाला था उसको हम इसमें डाल देंगे इस तरह से। चलिए एक मिनट के लिए फिर से हम ढक के रख देंगे हमारा, ताकि मसाला हमने डाला है वो अच्छे से पक सके, इसमें मिक्स हो सके। ये देखिए हमारा एक मिनट हो चुका है। अब हम इसको देखते हैं। देखिए हमारा सब्जी भी मसाला भी सब हमारा फ्राई हो चुका है और मिक्स हो गया एक दूसरे में। तो अब हम इसमें धनिया पत्ता डालेंगे। ये देखिए हमारा धनिया पत्ता है, हम इसको इस तरह से डाल देंगे। इसको इसमें मिक्स करेंगे, इसको इसको इस तरह से चलाएंगे हम। अब हम गैस बंद कर देंगे। चलिए अब हम बैटर में मिक्स करते हैं इसको। ये देखिए हमारा बैटर फूल के इस तरह से हो गया है, अच्छे से फूल गया है पूरा। हमारा सूजी भी पूरा फूल चुका है। अब इसमें हम जो हमने तड़का लगाया है उसको डालेंगे। चलिए डालते हैं। ये देखिए हमारा ये तड़का तैयार हो चुका है। अब इसके अंदर हम डालेंगे ये। चलिए अब इसको हम इस तरह से मिक्स करते हैं। ये देखिए हमारा पूरा मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे, खाने वाला सोडा डालेंगे थोड़ा सा। देखते हैं, एक चुटकी मैंने बेकिंग सोडा लिया है, खाने वाला सोडा। इसको हम इस तरह से डालेंगे। उसके बाद हम इसको ज़्यादा नहीं चलाएंगे, हम ऐसे थोड़ा हल्का सा मिक्स कर देंगे। चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। चलिए
ये देखिए हमने बैटर इसमें डाल दिया है। अब इसको हम ढक के छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए ताकि हमारा ये पक सके। ये देखिए हमारा पाँच मिनट हो चुका है। इसको हम अब पलटेंगे। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, कलर आया है। ये देखिए इस तरह से हम इसको पलट देंगे।
हमारा ये सूजी का टेस्टी एंड हेल्दी नाश्ता बनके तैयार हो गया है। उम्मीद करती हूँ आपने मेरा ये वीडियो देखा होगा और इस वीडियो को देख के आपको कुछ सीखने को मिला होगा। उम्मीद करती हूँ कि आप मेरा ये वीडियो देखेंगे और ये tastynasta बनाएंगे और मुझे बताइएगा, आप मुझे बताइएगा किस तरह से बना और कैसा बना, ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर मेरे चैनल आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो आप तक पहुंच सके, नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छा सीखने के लिए। तब तक के लिए नमस्ते।